खूप सूरत चेहरे पे जो मरते हैं जनाब, उसे मरना नहीं भटकना कहते हैं। जूट को ही अच्छे लहजे की जरूरत पड़ती है, सच तो हर लहजे में कड़वा ही होता है। पाने की बेकरारी और खोने की देश्षत का नाम है मुहबबत। ध्यान रहे, उतना ही मिलता है जितना तुम ले सकते हो। न तुम अपने आपके गले लग सकते हो, ना ही तुम अपने कंधे पर सर रखकर रो सकते हो। इसलिए एक दूसरे के लिए जीने का नाम ही जिन्दगी है। अगर दिखावे की बातचीत है तो तुम दिमाग में रहोगे, अगर समझोगे जरा सा भी सीधे दिल में उतर जाओगे। कभी तूटती थी पलेट बच्पन में तुझ से, अब मां से तूट जाए तो कुछ मत कहना। कभी तू मांगता था गुबारा बच्पन में मां से, अब मां चश्मा मांगे तो ना मत कहना। डांटी थी मां प्यार से, शरारत होती थी जब तुझ से, अब मां सुन ना सके तो उसे मत डांटना। जब तू चल नहीं पाता था तो मां पकड़ कर चलाती थी, अब चल ना पाई मां, तो तुम उसे सहारा देना। जब तू रोता था, तो मां सेने से लगाती थी, सब सह लेना दुख तू, मगर मां को रोने मत देना। जब पैदा हुए थे तुम, तब मां तुम्हारे पास थी, जब अंतिम वक्त हो मां का, तो तुम मां के पास रहना। आप तब तक नहीं हार सकते जब तक आप हिम्मत नहीं छोड़ते जिसमें डूबने का हुनर हो वो जुरूर उभरता है हालात से लड़ता रहूंगा तब तक तनहा जब तक बिगड़ा मुकदर नहीं सवरता हम अकेले पैदा होते हैं और अकेले ही मरते हैं फिर भी इन दोनों के बीच हम साथ होने के हजारों भ्रम पालते हैं किसी ने पूछा इस दुनिया में आपका अपना कौन है मैंने हसकर कहा समय अपना है तो सब अपने है वरना कोई नहीं अपना वक्त उन्हें दो जो तुम्हें चाहते हूं दिल से रिष्टे पैसों के महताज नहीं होते क्योंके कुछ रिष्टे मुनाफ़ा नहीं देखते पर जीवन अमीर जरूर बना देते हैं माफी गलतियों की होती है हर जगया दिल लगाने की नहीं देर लगेगी मगर सब सही होगा हमें जो चाहिए वही होगा दिन बुरे हैं जिन्दगी नहीं जिस तरह चड़ता है उसी तरह उतरता है चोटियों पर सदा के लिए कौन ठहरता है बहुत गरूर ना कर अपने आप पे एदोस्त मिट्टी का खिलौना है तूट कर बिखरता है गाम में नीम के पेड कम होते जा रहे हैं घरों में कड़वाहट बढ़ती जा रही है जुबान में मिठास कम हो रही है शरीर में शूगर बढ़ती जा रही है किसी महापुरुष ने सच ही कहा था कि जब किताबें सड़क किनारे रखकर बिकेंगी और जूते कांच के शोरूम में तब समझ लेना के लोगों को ग्यान की नहीं जूतों की जरूरत है नजाकत तो देखिए सुखे पत्ते ने डाली से कहा चुपके से मुझे अलग करना वरना लोगों का रिष्टों से भरोसा उठ जाएगा वेद पढ़ना बेहत आसान है वेदना को पढ़ना बेहत मुश्किल बेजान चीजों को बदनाम करने के तरीके कितने असान है लोग सुनते हैं छुपचुप कर बाते और कहते हैं कि दिवारों के भी कान होते हैं एहसास बदल जाते हैं बस और कुछ नहीं वरना मुहब्बत और नफरत एक ही दिल में होती है हे काना हो अगर तुम अजनबी तु लगते क्यों नहीं और अगर मेरे हो तु मिलते क्यों नहीं जीवन में कभी किसी से अपनी तुलना मत करें आप जैसे भी हैं सरव स्रेष्ट हैं इसलिए मुस्कुराते रहिए एक प्यारी सी लाइन उल्टी या सेधी कैसे भी पड़ो मतलब एक ही है हैं जिन्दगी तो अपने हैं क्यों उमर भणने पर पत्नी अधिक भाती हैं क्योंकि अच्छी बातें देर से ही समझ आती हैं क्यों याद करेगा कोई मुझे वे वजह है एक खुदा लोग तो वे वजह हैं तुझे भी याद नहीं करते अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब